तो दोस्तों, अगर जो आपके फ्रिज में इस तरीके की समस्या हो रही है और यहाँ पे देख रहे हैं बहुत ज़्यादा बर्फ़ इसके अंदर जम रहा है, तो वो किस तरीके से आप अपने फ्रिज को सही कर सकते हैं बिना एक रुपये खर्चा किए। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप अपने फ्रिज को ऐसा पहाड़ जैसा बर्फ़ बनने से रोक सकते हैं और आप अपने फ्रिज को सही कर सकते हैं। जैसे कि इसके अंदर देखिए बहुत ज़्यादा बर्फ़ जो है इसके अंदर जम चुका है और आप अपने फ्रिज को किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आप कितने पे भी इसको चलाइए, एक पे चलाइए, दो पे चलाइए, तीन पे चलाइए, लेकिन ये फ्रिज बहुत ज़्यादा ही बर्फ़ जमा देता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरीके से आप अपने फ्रिज को सही कर सकते हैं और नॉर्मल टेम्परेचर पे आप चलाएंगे तो भी आपका बर्फ़ नहीं जमेगा। तो दोस्तों, यहाँ पे देखिए अभी हमारा फ्रिज जो है वो डिफ्रोस्ट है, लेकिन फिर भी इसके अंदर थोड़ा बहुत बर्फ़ जमा है क्योंकि अभी हमने आया है तभी इसको डिफ्रोस्ट किया था। लेकिन इसकी समस्या क्या है यहाँ पे आपको बता देता हूँ मैं। यहाँ पे देख लीजिए, ये समस्या है। समस्या दिखा आपको, ये वायर जो है यही मेन समस्या है। यहाँ पे ये जो वायर है जिसको आप वायर समझते हो, एक्चुअली ये वायर नहीं, ये सेंसर होता है जो कि यहाँ पे यहाँ थर्मोस्टेट से कनेक्टर रहता है। तो यहाँ पे ये अगर जो आपके कूलिंग कॉयल में टच नहीं रहेगा, जो कि यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, यहाँ इसकी जगह है, यहाँ पे यहाँ पे टच नहीं रहेगा तो ये जो है कूलिंग जो है परफेक्ट मैच नहीं कर पाएगा और आपके फ्रिज को कंटिन्यू चालू रखेगा और बंद भी नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे हम इसको अच्छी तरीके से सबसे पहले इसकी जगह को साफ़ कर लेंगे। याद रखिएगा आपको बहुत ज़्यादा कुछ मारना नहीं, अगर जो इस तरीके का बर्फ़ जमा रहे तो आप उसको बंद कर दीजिएगा तो वो पिघल जाएगा, क्योंकि हम पेचकस के उल्टे सिरे से मार रहे हैं इसलिए हल्का बर्फ़ जमा था तो निकल गया। तो यहाँ पे देखिए कंप्लीट तरीके से हमारा जो ऊपर का हट रहा है और नीचे से भी हमको थोड़ा बहुत मारेंगे तो ये हट हट जाएगा। तो यहाँ पे नीचे से भी हमने मार के हटा दिया है, दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए अच्छी तरीके से दिख रहा है। अब ये जो सेंसर है इसको हमको इसके अंदर फिट करना है। देखिए दोस्तों, इसके अंदर कुछ इस तरीके से आपको फिट करना है। थोड़ा मशक्क़त होएगा लेकिन फिट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से फिट हो जाता है। यहाँ पे यहाँ पे देखिए हमारा ये फिट हो गया है और यहाँ पे एक लॉक दिया होता है, ये लॉक में हमको इसको इस तरीके से लगा देना है। अगर जो आप इस तरीके से इसको लगा देते हैं तो आपका फ्रिज ओके हो जाएगा। और अगर जो ये नहीं लगा रहता है ये सेंसर, तो आप इसको देखिए अभी चाहे इसको छः पे चलाइए, फिर चाहे इसको एक पे चलाइए, लेकिन बर्फ़ का पहाड़ जो है वो आपका बनाए रखेगा। इसलिए आप सोचते हो गर्मी में छः पे रखना चाहिए तो यहाँ पे बर्फ़ ज़्यादा जमाएगा और ठंडी में कम रखना चाहिए तो कम जमाएगा। तो देखिए कैसे भी आप रखिए, बर्फ़ इस तरीके से बना रहेगा जो फ्रिज आपका। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि आपका सेंसर ये जो है इसके अंदर टच होना चाहिए। अगर जो टच नहीं हुआ होएगा तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ जो है आपका जमाता रहेगा। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ और ख़ास करके ध्यान देना है कि जब भी इसके अंदर बर्फ़ जमे ना तो ये डिफ्रेस्ट वाला बीच वाला बटन है यहाँ पे, तो इसको प्रेस करिएगा तो ये बर्फ़ पिघल जाएगा। और दूसरा नंबर कि हमको इसको एक से दो पे ही चलाना है। अगर जो आप एक से दो पे चलाते हैं और ये अगर जो टेम्परेचर इसके अंदर टच रहेगा तो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से काम करेगा और लाइट बिल भी कम आएगा, जिसकी वजह से आपका फ्रिज भी बहुत अच्छे से वर्क करेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आप इस समस्या से जूझ रहे होंगे और आपका हमारे वीडियो से कोई मदद मिली हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।